महराश्र में पहले उद्धव ठाकरे के पल्टी मार सियासत से नाराज एकनाच शिंदे ने पूरी की पूरी शिविसेना उनसे छीन ली फिर सियासत में गुगली डालने के नाम पर डबल गेम कर रहे शरत पवार को उनके ही भतीजे अजीत पवार ने सबक सिखा दिया अब बारी कॉंग्रेस की है शिंदे सरकार के विश्वास मत के दौरान कॉंग्रेस ने करीब एक दरजन विधायक सदन में नहीं आये और एकनाच शिंदे ने आसानी से विश्वास मत जीत लिया मतलब कॉंग्रेस में बगावत के बीज उसी दिन पढ़ गए थे जब महज सत्ता के लालर्च में पार्टी के उद्धव ठाकरे के साथ गटबंधन पार्टी ने किया था इस बेमेल और बेतु के गटबंधन में कॉंग्रेस के कई विधाय कोरनेता असाहज थे और अब वे भी बगावत की तयारी कर रहे हैं सूत्रों का कहना है कि कॉंग्रेस के दो प्रमुख नेता उनसे बातशीत कर रहे हैं और चर्चा अब अंतिम चरण में है इस से पहले महराश्र के वनमंतरे सुधीर मुनंगटिवार ने भी ये दावा किया था कि कॉंग्रेस और अन्यदलों के नेता दल बदल को बेकरार हैं जब मुनंगटिवार से भाजपा के संपर्क में कॉंग्रेसियों के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि सिर्फ कॉंग्रेस ही नहीं बलकि ऐसे कई लोग हैं जो अपने पार्टियों से नाखुश हैं क्योंकि उनके नेता स्वार्थ से भरे हुए हैं वे देश की प्रगती के रास्ते में बाधाएं पैदा करते हैं और वे प्रधान मंतरी मोदी को नहीं चाहते ठीक वैसे ही जैसे चाइना और पाकिस्तान चाहते हैं इस बीच कॉंग्रेस ने इस तरह की संभावनाओं को खा वक्या था कि भाजपाने पहले कॉंग्रेस को भी तोड़ने की कोशिश की थी उन्होंने कहा था कि दो तिहाई संख्या तीस विधायकों की होती है जो आसान नहीं होगा एक या दो विधायक शामिल हो सकते हैं हाला कि NCP में विद्रोह कर उप मुख्यमंत्री की शपत लेने वाले अजीत पवार के दाओं के बाद कॉंग्रेस भी सतर्क हो गई है और अपने खेमे को लामबंद करने की कोशिशों में जुट गई है पार्टी ने बैठक की और स्थिती पर चर्चा की बैठक के बाद वरिष्ठ कॉंग्रेस नेता और पूर्व मुख्यमंत्री अशोक पी के अर्जीत पवार का दावा है कि उन्हें पार्टी के तिरपन विधायकों में से 40 से अधिक का समर्थन प्राप्त है 288 सीटों वाले विधान सबा में कॉंग्रेस के 45 सदस्य हैं शिवसेना के उद्धव ठाकरे गुट के पास 17 विधायक है गेर रिपोर्ड, News of India के विधान सब्सक्राप्त है